नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे आप सब। आज हम आपको शौच जाने से संबंधित सभी दस महत्वपूर्ण सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अब आपका प्रश्न एक है, आंतों में जमा मल कैसे बाहर निकाल सकते हैं? आपका प्रश्न दो है, कुछ लोगों का पेट सही से साफ क्यों नहीं होता है? आपका प्रश्न तीन है, सुबह शौच जाने का सही समय क्या होता है? आपका प्रश्न चार है, भोजन के तुरंत बाद शौच जाने से क्या होता है? आपका प्रश्न पाँच है, शौच जाने से पहले क्या करना चाहिए? आपका प्रश्न छः है, खाना खाने के तुरंत बाद शौच क्यों लगता है? आपका प्रश्न सात है, बार बार शौच जाने का प्रमुख कारण क्या होता है? आपका प्रश्न आठ है, एक दिन में कितनी बार शौच जाना सही रहता है? आपका प्रश्न नौ है, तुरंत पेट साफ करने के लिए क्या करना चाहिए? आपका प्रश्न दस है, कुछ लोगों को शौच करते समय दर्द क्यों होता है? आपका प्रश्न एक है, आंतों में जमा मल कैसे बाहर निकाल सकते हैं? आपका उत्तर है, अगर हर दस दिन में आंतों की सफाई कर लें तो शरीर की यह मशीन लगभग नई होकर अपना काम फिर से सही रूप से करने लगती है। आंतों में जमी गंदगी को दूर करने के लिए सबसे पहले आपको नींबू और पानी पीना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको कभी भी पेट से जुड़ी परेशानियां नहीं होंगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ये सुबह सोकर जागने के बाद पीना है। ध्यान रहे कि नींबू पानी पीने के बाद में आपको कुछ भी नहीं खाना है। पानी को हल्का सा गुनगुना करने के बाद ही उसमें नींबू को मिलाएं। अगर आप एक हफ्ते तक ऐसा करते हैं तो आपके पेट में जमा कचरा पूरी तरह से साफ हो जाएगा, साथ ही आपका खाना भी अच्छी तरह से पचेगा। आपका प्रश्न दो है, कुछ लोगों का पेट सही से साफ क्यों नहीं होता है? आपका उत्तर है, दरअसल इसके पीछे की प्रमुख वजह कब्ज की होती है। आमतौर पर कब्ज की समस्या खान पान में गड़बड़ी के कारण ही होती है। जो लोग पानी कम पीते हैं और अन्य तरल पदार्थों का सेवन भी कम करते हैं या नहीं करते, उन्हें भी कब्ज की समस्या होती है। जिन लोगों को सोने और जागने का समय निश्चित नहीं होता है, उन्हें अक्सर शौच समय पर नहीं होता है और इससे कब्ज की समस्या बढ़ती है। जो लोग लगातार बैठे रहते हैं या शारीरिक श्रम नहीं करते हैं, उन्हें भी कब्ज की समस्या होती है। आपका प्रश्न तीन है, सुबह शौच जाने का सही समय क्या होता है? आपका उत्तर है, मौजूदा वक्त में बहुत से लोग सुबह देर से उठते हैं और बिना फ्रेश हुए ही नाश्ता कर लेते हैं, जिसके कारण अपच और कब्ज की समस्या बहुत आम हो चुकी है। समय पर शौच ना जाने से न केवल कब्ज हो जाती है, बल्कि इसी कब्ज के कारण आप बवासीर के शिकार हो सकते हैं। इसलिए सुबह शौच जाने का समय सही समय पाँच बजे से लेकर छः बजे बीच का होता है। दरअसल इस समय हमारे शरीर में वायु का प्रकोप ज़्यादा होता है, जो मल को सही ढंग से बाहर निकालने में मदद करता है। इसलिए समय मल त्यागना बेहद सुलभ हो जाता है। इस बात को ध्यान रखना जरूरी है कि जो व्यक्ति जितनी देर से मल त्याग करते हैं उन्हें उतनी ही देर तक शौचालय में बैठना पड़ता है, जो कि आंतों एवं गुदा के लिए अत्यंत हानिकारक है। आपका प्रश्न चार है, भोजन के तुरंत बाद शौच जाने से क्या होता है? आपका उत्तर है, कुछ लोगों को पेट की परेशानी होती है जिसके कारण उन्हें भोजन के तुरंत बाद ही शौच के लिए भागना पड़ता है। ऐसे रोगी का शरीर दुबला पतला, जल्दी ही थकने वाला, कम शक्ति वाला होता है। इस प्रकार की समस्या वाले लोगों को बाहरी चटपटा खाने से बचना चाहिए। आपका प्रश्न पाँच है, शौच जाने से पहले क्या करना चाहिए? आपका उत्तर है, सुबह मल त्याग करने से पहले पानी ना पीने की भूल करना बहुत ही आम है। अगर सुबह उठकर आप दो गिलास ठंडा या गुनगुना पानी पीते हैं तो आपको मल त्याग करने में आसानी होगी और शरीर के विकार को दूर करने में मदद मिलेगी। आपका प्रश्न छह है, खाना खाने के तुरंत बाद शौच क्यों लगता है? आपका उत्तर है, खाना खाने के तुरंत बाद शौच लगने की समस्या को गैस्ट्रोकोलिक रिफ्लेक्स कहते हैं। देखा गया है कि ये समस्या उन लोगों को ज़्यादा आती है जो शुरुआत में लंबे समय तक शौच को रोक कर रखते हैं। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए आपको खाना अच्छी तरह चबाकर खाना चाहिए। फाइबर वाले आहारों का सेवन करें। तीन से चार बार में थोड़ा-थोड़ा भोजन करें। इसके अलावा इस समस्या से बचने के लिए फाइबर युक्त खाद्य पदार्थों को अपने आहार में शामिल करें। आपका प्रश्न है सात है, बार बार शौच जाने का प्रमुख कारण क्या होता है? आपका उत्तर है, दरअसल बार बार शौच जाने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कई बार गलत खान पान की वजह से, तो कई बार सफाई से नहीं रहने की वजह ये पेट से जुड़ी समस्याएं हो जाती हैं। इन्फेक्शन हो जाने से बार बार मोशन होना, कमजोरी होना, उल्टी होना और कभी-कभी बुखार होने जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। बरसात के मौसम में अक्सर लोगों का पेट खराब हो जाता है। दरअसल बरसात में वातावरण में नमी काफ़ी बढ़ जाती है, जिससे बैक्टीरिया के पनपने की आशंका बहुत बढ़ जाती है।
ऐसा होने पर शरीर में पानी की कमी हो जाती है। कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। आप फलों का जूस और सब्जियों का रस भी ले सकते हैं। आप चाहें तो नींबू पानी, नमक, चीनी का घोल या फिर नारियल पानी ले सकते हैं। गाजर का जूस भी ऐसे समय में काफ़ी फायदेमंद होता है। आपका प्रश्न है आठ है, एक दिन में कितनी बार शौच जाना सही रहता है? आपका उत्तर है, दरअसल आयुर्वेद के अनुसार एक स्वस्थ व्यक्ति को दिन में दो बार मल त्याग करना चाहिए, परंतु आजकल की जीवन शैली और खान पान को देखते हुए एक बार तो मल त्याग परम आवश्यक है, अन्यथा सारा दिन बेचैनी और भारीपन बना रहता है। आपका प्रश्न नौ है, तुरंत पेट साफ करने के लिए क्या करना चाहिए? आपका उत्तर है, पेट को तुरंत साफ करने के लिए आप कुछ उपाय कर सकते हैं, जैसे नींबू हमारे शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है। अगर कभी कब्ज हो जाए तो एक गिलास गर्म पानी में एक नींबू का रस और शहद मिलाएं और पी लें। कब्ज की समस्या को दूर करने के लिए पेट में अच्छे बैक्टीरिया का भी होना जरूरी है। सादे दही से आपको प्रोबायोटिक मिलेगा, इसलिए आप दिन में एक से दो कप दही जरूर खाएं। आपका प्रश्न नौ है, तुरंत पेट साफ करने के लिए क्या करना चाहिए? आपका उत्तर है, इसके अलावा यदि बहुत परेशान हैं तो एक गिलास दूध में एक से दो चम्मच घी मिलाकर रात को सोते समय पिएं, लाभ होगा। एक दिन में एक महिला को औसतन 25 ग्राम फाइबर की ज़रूरत होती है, वहीं एक पुरुष को 30 से 35 ग्राम फाइबर की आवश्यकता होती है। अपने पाचन तंत्र को दोबारा ट्रैक पर लाने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप हर दिन अपनी ज़रूरत के अनुसार फाइबर की खुराक ले रहे हैं। आपका प्रश्न है दस है, कुछ लोगों को शौच करते समय दर्द क्यों होता है? आपका उत्तर है, दरअसल अगर दर्द है तो इसकी वजह इन्फेक्शन होता है। कब्ज इसकी सबसे बड़ी वजह होती है। कब्ज होने की वजह से कई बार मल त्याग करते समय जोर लगाना पड़ता है और इसकी वजह से पाइल्स की शिकायत भी हो जाती है। ऐसे लोग जिनका काम बहुत ज़्यादा देर तक खड़े रहने का होता है, उन्हें पाइल्स की समस्या हो सकती है। मोटापा इसकी एक और अहम वजह है। कई बार प्रेगनेंसी के दौरान भी पाइल्स की समस्या हो सकती है। नॉर्मल डिलीवरी के बाद भी पाइल्स की समस्या हो सकती है। धन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियो आप लोगों को देखने के लिए। दोस्तों यदि हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।